नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ दिग्गज एक ऑटो सेक्टर के बारे में। ऑब्वियसली टू व्हीलर बनाने वाला इस कंपनी ने सबसे टॉप रैंकिंग में आ, मतलब बिलोंग करते हैं। तो कंपनी का एक ब्रेकिंग न्यूज यहाँ पे आ चुके हैं आज। आ, तो इस कंपनी के बारे में आज बात करूंगा। कंपनी का नाम पहले ही आप देख चुके हैं, HEROMOTCO है। तो HEROMOTCO के बारे में आज बात करूंगा। तो इस कंपनी में एक ज़बरदस्त न्यूज़ यहाँ पे आ चुके हैं, जिस न्यूज़ के चलते है एक पॉजिटिविटी भी है, एक नेगेटिविटी भी है। इस दोनों के बारे में बात करूंगा। तो आपके लिए क्या पॉजिटिव है और आ, दूसरों के लिए क्या नेगेटिविटी हो सकते हैं, आपके लिए भी नेगेटिविटी हो सकते हैं। तो इसी के बारे में यहाँ पे डिटेल्स में आ, बात करने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखना, बहुत कुछ यहाँ पे जानने को और सीखने को मिलेगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, स्किप मत करना, बहुत कुछ मिस कर जाएंगे। तो चलो फटाफट देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो वीडियो शुरू करने से पहले ये कहूँगा, अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको daily basis stock market information और अपडेट चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो कंपनी का नाम जो है वो HEROMOTCO है। मैं पहले आपको बता चुका हूँ, टू व्हीलर बनाने वाला दिग्गज एक कंपनी, टू व्हीलर बनाने वाला दिग्गज एक कंपनी। और आप आपके इसके ऊपर मैं अलग से आपको वीडियो बना के दिया था, जब इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर HEROMOTCO भी काम करना स्टार्ट कर चुके हैं, HEROMOTCO इन्वेस्ट करने वाले हैं two wheeler sorry electric vehicle के ऊपर टू व्हीलर के, तो उसी के बारे में भी बात आपके सामने कर चुका हूँ। तो यहाँ पे आज के दिन का कौन सा न्यूज़ है जिसके लिए आज के दिन जब मार्केट ओपन हुआ, मैं आ, यहाँ पे देखिए मार्केट में आज ज़बरदस्त गिरावट स्टार्ट हो चुके हैं। मतलब मार्केट जो ओपन हुआ उसके बाद Nifty और Sensex भारी भरकम गिरावट देखने को मिला, करीबन करीबन वन परसेंट तक वन परसेंट तक गिरावट यहाँ पे देखने को मिला है। तो इस तरीके से गिरावट के पीछे तो बहुत सारे रीज़न है, वो रीज़न यहाँ पे मैं डिस्कस नहीं करूँगा। मैं उसी लिए देखिए जब Nifty में गिरावट होंगे तो उसके जितने सारे कंपनीज है उसके भी ऊपर गिरावट देख, देखने को मिल सकता है। मगर इसके चार्ट पैटर्न आपके सामने ओपन कर दूं तो आप देखेंगे पिछले दिनों से जब क्लोजिंग हुआ था तब से आज के दिन मतलब ट्वेंटी थर्ड से ट्वेंटी फोर्थ तब तब से आज के दिन देखा जाए करीबन करीबन एक गैप अप में ओपन हुआ, करीबन वन परसेंट तक यहाँ पे तेजी देखने को मिला। उसके बाद फिर से रिकवरी स्टार्ट हुआ। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो प्रीवियस क्लोजिंग था, previous closing two two thousand three hundred ninety two था और उसके बाद हाई किया, आज के दिन का हाई था, मतलब एक्चुअल गैप अप में ओपन हुआ टू थाउजेंड फोर हंड्रेड। तो एक गैप अप में ओपन हुआ, उसके बाद देखिए भारी भरकम यहाँ पे गिरावट देखने को मिला। अभी करीबन वन परसेंट तक गिरावट हो चुके थे, तो अभी थोड़ा सा रिकवरी हुआ है। तो मार्केट अभी भी रनिंग है, कुछ भी सिचुएशन चेंज हो सकते हैं। तो अभी देखा जाए पॉइंट थ्री टू परसेंट का यहाँ पे तेजी देखने को मिला है।
तो देखिए तेज़ी आए कि गिरावट आए, कुछ भी आ सकते हैं, मगर जो न्यूज़ है वो ऑब्वियसली फ्यूचर ओरिएंटेड न्यूज़ है। देखिए आपको मैं हमेशा बता के आया हूँ, आपको हमेशा Stock Market में अपडेट रहना है। Stock Market में जितने सारे न्यूज़ आते हैं उस न्यूज़ को फॉलो करना है। न्यूज़ को देख के आप ट्रेड मत कर, कर लेना तो आप फंस सकते हैं। तो आप इन्वेस्टर है तो आप न्यूज़ को न्यूज़ का इम्पैक्ट देखना है। न्यूज़ का इम्पैक्ट जो है वो लॉन्ग टर्म के लिए है कि शॉर्ट टर्म के लिए है, वो आपको देखना है पहले। मैं आपको इस बात को बहुत बार बोल चुका हूँ, हमेशा बता कर बताते रहूँगा, क्योंकि आपको मोटिवेट करना ही मेरा काम है, आपको अच्छा खासा रास्ता दिखाना भी मेरा काम है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी HEROMOTCO कंपनी के बारे में बात करूँगा। तो कौन सा वो न्यूज़ है जिसके लिए इस कंपनी के ऊपर आज मैं वीडियो लेके आया हूँ। वो न्यूज़ ऑब्वियसली दो तरफा के देखने को मिला है, एक पॉजिटिविटी भी है, एक नेगेटिविटी है। आपके लिए पॉजिटिविटी भी हो सकते हैं, आपके लिए नेगेटिविटी भी हो सकते हैं। तो कौन सा पॉजिटिविटी है, कौन सा नेगेटिविटी, वो अभी आपको मैं डिस्कस कर देता हूँ। तो यहाँ पे कंपनी के न्यूज़ के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस वीडियो को मैं यहाँ पे पिछले दिनों में नहीं, आज के दिन ही अपडेट यहाँ पे दिख आप दिख रहा है। करीबन 24 दिसंबर आज ही के दिन आ, मतलब जब मार्केट ओपन नहीं, जब एक्चुअली देखा जाए रात के साढ़े बारह बजे यहाँ पे न्यूज़ आ चुके हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कल के दिन ही न्यूज़ आया था और न्यूज़ के माध्यम से यहाँ पे जो इकोनॉमिक्स टाइम्स है उन्होंने अपलोड किया एक्चुअली रात के साढ़े बारह के बाद, मतलब साढ़े बारह बजे के बाद। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी का कौन सा न्यूज़ है, HEROMOTOCO to hike vehicle price January onward. इस डेटा को मुझे पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों बात इस डेटा के ऊपर छुपे हुए हैं। देखिए सारे के सारे कंपनी जनवरी से मतलब 2022 इस आ, साल से जनवरी मंथ से ही खुद का गाड़ी का प्राइस बढ़ाने वाला है। क्योंकि देखिए अगर प्राइस नहीं बढ़ाएंगे तो कंपनी को जो अर्निंग है, कंपनी का जो मार्जिन है वो धीरे-धीरे कम हो जाएगा। तो इसलिए हर कंपनी को उसका प्राइस रेंज बढ़ाना पड़ेगा। तो यहाँ पे इसी का नज़रिया आपको देखने को मिल रहा है। तो मुझे लगता है ये जो न्यूज़ है ये दोनों इम्पैक्ट के ऊपर है। अगर देखिए कौन सा पॉजिटिविटी है और कौन सा नेगेटिविटी है, पहले मैं नेगेटिव के बारे में बात कर लेता हूँ। क्योंकि नेगेटिविटी क्या है, आप गाड़ी खरीदने जाएंगे तो आपको ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा। जन तो जनवरी से पहले ही, आप दिसंबर ख़त्म होने से पहले अगर कोई भी बाइक, कोई भी स्कूटर मतलब आप खरीदारी कर लेते हैं तो आपको बहुत अच्छा खासा कम प्राइस में मिल जाएगा। जनवरी के बाद अच्छा खासा प्राइस में ज़्यादा प्राइस देकर आपको खरीदारी करना होगा। तो यही न्यूज़ एक्चुअली आपके लिए नेगेटिविटी नेगेटिविटी है, मगर जितने सारे शेयर होल्डर है उसके लिए ऑब्वियसली पॉजिटिविटी है। क्यों पॉजिटिविटी है ये भी सोच लीजिए। देखिए।
गाड़ी तो खरीदना बंद नहीं होगा, प्राइस जितना हाई भी हो जितना लो भी हो, हाँ थोड़ा सा सेल डाउन हो सकता है, मत फिर भी देखिए इंक्रीज जरूर करेगा, क्योंकि देखिए जितने बार गाड़ी का प्राइस बढ़ाया है उतने बार थोड़ा सा सेल डाउन हुआ है, उसके बाद फिर से रिकवरी हुआ और ज़बरदस्त बेचना स्टार्ट हो गया। तो इस तरीके से तो इम्पैक्ट देखने को मिलेगा ही, मगर जो गाड़ी ख-, अ, मतलब जो गाड़ी बेचा जा रहा है उसका प्राइस अगर बढ़ा भी देते हैं तो भी मार्केट में बिकवाली होते ही रहेंगे। तो इसका इम्पैक्ट क्या होगा, कंपनी का अर्निंग ज़्यादा होगा, कंपनी का मार्जिन बढ़ेगा, कंपनी आपको डिविडेंड देंगे, साथ ही साथ कंपनी का प्राइस रेंज भी बढ़ेगा और अच्छा खासा एक तेजी देखने को मिलेगा, साथ ही साथ आपको प्रॉफिट भी ज़बरदस्त होने को देखने को मिल सकता है। तो ये डेटा ऑब्वियसली आपके लिए पॉजिटिविटी है। तो इसी के बारे में यहाँ पे बात किया गया है। The country largest two wheeler, obviously India का लार्जेस्ट टू व्हीलर बनाने वाला कंपनी है HEROMOTCO. यहाँ पे थर्सडे के दिन बताया है, मतलब पिछले दिनों में बताया गया है, विल मेक एन अपवर्ड, यहाँ पे देखिए revision in the ex showroom price, जो एक्स शोरूम प्राइस है वो बढ़ाने वाला है मोटरसाइकिल एंड स्कूटर के ऊपर। ऑब्वियसली इसका मोटरसाइकिल एंड स्कूटर के ही बिजनेस है। तो जनवरी फोर्थ जनवरी 2022, मतलब आपको गाड़ी खरीदना है तो फोर्थ जनवरी से पहले ही आप खरीदारी कर लीजिए, बुकिंग कर लीजिए। उसके बाद आप बुकिंग करेंगे तो, तो आपको ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा। देखिए मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको गाड़ी का ज़रूरत नहीं फिर भी आप गाड़ी खरीदारी कर लेंगे। आप खरीदारी करना चाहते हैं तो आप फोर्थ जनवरी से पहले खरीदारी कर लीजिए, तभी आपको थोड़ा सा पैसा कम देना पड़ेगा। इसी मेरा कहने का मतलब यही है। तो शेयर होल्डर के लिए ऑब्वियसली पॉजिटिविटी है। यहाँ पे देख, देख सकते हैं the price revision has been, यहाँ पे देखिए निकोमुलेटेड टू पार्टिकुलरली यहाँ पे ऑफसेट द, थोड़ा सा मैं यहाँ पे जूम छोटा कर देता हूँ। हाँ, यहाँ पे देख सकते हैं इंक्रीज होने वाला है प्राइस रेंज, इसी के बारे में बात किया गया है, स्टेटमेंट यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे price revision will be two thousand, two thousand से भी ज़्यादा बढ़ने वाला है। देखिए गाड़ी के हिसाब से आप मान के चलिए अब ढाई लाख तीन लाख रुपया का गाड़ी खरीदारी कर रहे हैं, उसमें तो अब टू थाउजेंड रुपया रुपीज़ नहीं बढ़ेंगे। जो सबसे लो प्राइस का बाइक है, जो सबसे लो प्राइस का स्कूट, स्कूटर है, उसमें आपको टू थाउजेंड रुपीज़ ज़्यादा देना पड़ेगा और ज़्यादा प्राइस रेंज गाड़ी में आपको ज़्यादा पैसा आपको पे करना पड़ेगा। देखिए टू थाउजेंड रुपीज़ भी बहुत बढ़िया अमाउंट होते हैं कोई भी निवेशक के लिए, कोई भी इन्वेस्टर के लिए। आपको टू थाउजेंड रुपीज़ आपके पास है तो आप बहुत सारे shares खरीदारी कर सकते हैं अच्छा खासा कंपनी में। तो इस टू थाउजेंड को आपको बचाना है तो आपको इस जनवरी फोर्थ जनवरी से पहले ही आपको गाड़ी खरीदारी करना होगा। तो इसी के बारे में पूरा डिटेल्स यहाँ पे दिया गया है, आप जाकर देख सकते हैं। तो कंपनी के बारे में मुझे पॉजिटिविटी ज़रूर लगा, क्योंकि कंपनी का ऑब्वियसली प्राइस रेंज बढ़ाना चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से इन्फ्लुएंसी बढ़ चुके हैं, जिस तरीके से इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ा है, तो मार्केट में बहुत सारे मंदी के टाइम चल रहा है, बहुत सारे मंदी फिर भी आने वाला है। क्योंकि देखिए प्राइस अगर नहीं बढ़ाएंगे तो प्रोडक्ट का प्राइस अगर बढ़ जाएगा तो मार्केट में तो हलचल मचेगा ही। तो इसीलिए आज के दिन मुझे लगता है इस तरीके से परफॉर्मेंस अभी भी चल रहा है।
और फॉरेन इन्वेस्टर जो है वो ज़बरदस्त माल बिकवाली कर रहे हैं। हाँ, ऑब्वियसली एक चीज़ भी पॉजिटिव है जो है जो हमारा डोमेस्टिक इन्वेस्टर है, मान के चलिए म्यूचुअल फंड, वो ज़बरदस्त माल उठा रहा है। क्योंकि देखिए म्यूचुअल फंड के एक रिपोर्ट के हिसाब से मैं आपको बताया था, म्यूचुअल फंड के पास बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट बढ़ रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोग अभी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रहा है। तो इसीलिए म्यूचुअल फंड के पास पैसा बढ़ेंगे तो ज़्यादातर निवेश म्यूचुअल फंड करेंगे। तो अगर इन, इंडियन इन्वेस्टर अगर अच्छा खासा मार्केट में पैसा लगाएंगे तो फॉरेन इन्वेस्टर वहाँ से पैसा निक, निकल कर नहीं जा सकते। ऑब्वियसली आप देखेंगे ज़्यादातर इन्वेस्टर में एफ आई ज़्यादा पैसा लगा देते हैं, क्योंकि एफ आई के पास बहुत पैसा होता है, वो डॉलर में पैसा लेके आते हैं। और इंडियन मार्केट में क्या होता है, इंडियन रुपीज़ में होता है, तो इसलिए वो एफ आई से थोड़ा कम पैसा लगा देते हैं। तो इसीलिए मुझे लगता है इंडियन मार्केट में आ, इस टाइप मतलब एफ आई से ज़्यादा डी आई को पैसा लगाना चाहिए। तो सारे के सारा इन्फॉर्मेशन आपको दे चुका हूँ। सिर्फ कंपनी के बारे में मैं बहुत बार आपको डिटेल्स दिखा चुका हूँ। सिर्फ एक बात कहूँगा, कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन 47,000 करोड़ है। कंपनी के सारे सारे के सारे चीज़ मुझे पॉजिटिविटी लगता है, क्योंकि कंपनी का return of equity 20%, return of capital employ 26%, company का earning per share 155%, sorry 155 rupees और कंपनी के पास कोई भी कर्जा नहीं है। इस कंपनी के सबसे चीज़ जो मुझे अच्छा लगता है, इतना बड़ा कंपनी होकर भी कोई भी कर्जा नहीं लेते, अच्छा खासा काम करते हैं। तो इस कंपनी के ऊपर आपको हमेशा फोकस होना चाहिए। इस कंपनी में आप निवेश करके रखें तो कोई भी टेंशन लेने का जरूरत नहीं, क्योंकि देखिए कंपनी का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो आपको थोड़ा सा होल्ड करना पड़ेगा, मगर कंपनी धीरे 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 आपको एक अच्छा खासा जगह पे लेके जाएगा। तो कंपनी आपको जिस तरीके से रिटर्न दे रहा है उसको आपको देखना चाहिए, तभी आपको सारा डेटा क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी हर साल में प्रॉफिट कर रहा है, हर क्वार्टर में प्रॉफिट कर रहा है। हाँ, कभी-कभी कम प्रॉफिट भी हुआ है, मगर कंपनी कभी लॉस नहीं किया, हर साल में हर क्वार्टर में प्रॉफिट कर रहा है। कंपनी आपको जिस तरीके से रिटर्न दिया वो भी आपको देखना चाहिए। यहाँ पे साल भर की प्रॉफिट भी देख लीजिए, शानदार प्रॉफिट, और साथ ही साथ कंपनी आपको जिस तरीके से रिटर्न दिया वो भी देख लीजिए। आप कहेंगे सर नेगेटिविटी रिटर्न आपको मिल यहाँ पे मिल रहा है तो मैं इस कंपनी में क्यों निवेश करूँ? देखिए इस कंपनी में निवेश करने के बाद आपको मिनिमम 5 से 10 साल आपको वेट करना पड़ेगा, तभी आपको फ़ायदा मिलेगा, नहीं तो कुछ भी फ़ायदा नहीं मिलेगा। तो मेरे कहने का मतलब समझ चुके हैं। तो आप AUTO सेक्टर से बिलोंग करते हैं, AUTO सेक्टर में निवेश करना चाहते हैं तो इस कंपनी के ऊपर आपको फोकस जरूर होना चाहिए। और लॉन्ग टर्म निवेशक है तभी आप इस कंपनी में निवेश करिए। आप शॉर्ट टर्म के लिए निवेश करना चाहते हैं तो इस कंपनी को भूल जाइए। तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना, चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं अगले स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।